Hello friends, welcome to new Oxford education. आज हम bihar Economy Survey से संबंधित 50 प्रश्न का एक सेट देखेंगे। इसमें आप देखिए बनाकर आपको कितना क्वेश्चन सही होता है। यह Bihar Economy Survey 21-22 का है। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार का सोलहवां आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 विधानसभा में किसने पेश किया? यह किए थे उस समय के तत्कालिक उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद। ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 को कुल कितने अध्यायों में बांटकर पेश किया था? तो यह किया था 13 अध्यायों में बांटकर। ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष 2021 में बिहार का सकल घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी में कितना प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो यह हुआ है 2.5%। ये भी क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा, 2.5%। क्वेश्चन नंबर 4 है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार स्थिर मूल्य पर बिहार का सकल घरेलू उत्पाद क्या है, यानी बिहार का जीएसडीपी क्या है। स्थिर मूल्य पर, स्थिर मूल्य बोलते हैं हम आधार वर्ष को, यानी आधार वर्ष के आधार पर कितना है। तो ध्यान रखिएगा वर्तमान में आधार वर्ष है 2011-12, तो अभी आधार वर्ष है 11-12, यानी इस आधार वर्ष के अनुसार बिहार का जीएसडीपी कितना है। तो याद रखिएगा ये है चार सौ उन्नीस पॉइंट सिक्स एट हजार करोड़, चार सौ उन्नीस, ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 कर आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार के दौरान स्थिर मूल्य पर यानी आधार वर्ष पर बिहार का निवल राज्य घरेलू उत्पाद क्या है, यानी एनएसडीपी कितना है। तो यह है ऑप्शन ए हो जाएंगे तीन सौ उनासी पॉइंट फाइव फाइव हजार करोड़, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6 करा है आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार स्थिर मूल्य पर प्रति व्यक्ति सकल राज्य उत्पाद घरेलू उत्पाद कितना है, यानी प्रति व्यक्ति वो किस पर, स्थिर मूल्य पर, यानी आपके आधार वर्ष पे पूछ रहा है। तो यह होगा ऑप्शन ए चौंतीस हजार तीन सौ चौदह रुपया, चौंतीस हजार तीन सौ चौदह रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 7, question number 7 है कि आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार स्थिर मूल्य पर बिहार का प्रति व्यक्ति निवल राज्य घरेलू उत्पाद क्या है। ये अलग चीज़ है, निवल यानी एनएसडीपी, तो प्रति व्यक्ति एनएसडीपी कितना है, तो यह है ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी हो जाएंगे इकतीस, इकतीस हजार सत्रह, ऑप्शन ए डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं next question, question number 8। Question है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। ऑप्शन ए है कि वर्तमान मूल्य पर, वर्तमान मूल्य पर बिहार का जीएसडीपी छः सौ और सॉरी छः सौ अठारह पॉइंट सिक्स थ्री हज़ार करोड़ है, यह बिल्कुल सही है। सेकेंड है कि वर्तमान मूल्य पर बिहार का एनएसडीपी वर्तमान पर यानी वर्तमान मूल्य यानी इस समय, इस समय जो है यानी वित्त वर्ष आपका हो जाएगा इक्कीस बाईस, इक्कीस बाईस के अनुसार।
तो वर्तमान मूल्य पर बिहार का जीएसडीपी कितना है? तो यह है छः सौ अठारह पॉइंट सिक्स थ्री हज़ार करोड़। बी है कि वर्तमान मूल्य पर बिहार का एनएसडीपी है पाँच सौ छियासठ पॉइंट फोर सेवन करोड़। ये दोनों सही है, ऑप्शन सी हो जाएंगे वन एंड टू दोनों। आगे देखते हैं next question, question number nine. Question है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वर्तमान मूल्य पर बिहार में प्रति व्यक्ति जीएसडीपी कितना है? यह कह रहा है आपसे वर्तमान मूल्य पर यानी करंट ईयर पर, तो करंट ईयर के आधार पर है, याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे पचास हजार पाँच सौ पचपन, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है कि वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति एनएसडीपी छियालीस हजार दो सौ बिरानवे है, यह बिल्कुल सही है। सेकंड है कि स्थिर मूल्य पर प्रति व्यक्ति एनएसडीपी चौंतीस हजार तीन सौ चौदह है, तो ये गलत है, ये आपका एनएसडीपी नहीं है जबकि ये है आपका जीएसडीपी, तो ये गलत है। सेकंड ऑप्शन वन हो जाएंगे, केवल वन। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अलेवन है। क्वेश्चन नंबर अलेवन है कि वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में प्राथमिक क्षेत्र का कितना हिस्सा है? तो ये याद याद रखिएगा, प्राथमिक हिस्सा था आपका उन्नीस पॉइंट टू परसेंट। तो फर्स्ट सेक्टर उन्नीस पॉइंट टू, सेकेंड सेक्टर यानी द्वितीय क्षेत्र याद रखिएगा उन्नीस पॉइंट फाइव परसेंट। तो थोड़ा सा अंतर है, उन्नीस पॉइंट टू परसेंट है फर्स्ट सेक्टर का योगदान और सेकेंड सेक्टर का है आपका उन्नीस पॉइंट फाइव परसेंट, इसे आप याद रखिएगा। और थर्ड सेक्टर का ध्यान रखिएगा इकसठ पॉइंट टू परसेंट। तो फर्स्ट सेकेंड में सेकेंड में थोड़ा सा अंतर है, फर्स्ट में उन्नीस पॉइंट फाइव, सेकेंड में सॉरी फर्स्ट में उन्नीस पॉइंट टू, सेकेंड में उन्नीस पॉइंट फाइव और थर्ड में है सिक्सटी वन पॉइंट टू परसेंट। आगे देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में सॉरी बीस इक्कीस में अनुसार सकल घरेलू उत्पाद में देखिए द्वितीय क्षेत्र का कितना हिस्सा है? तो यह है उन्नीस पॉइंट फाइव परसेंट। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष में सकल घरेलू उत्पाद में तृतीय क्षेत्र का कितना हिस्सा है? तो यह होगा sixty one point two percent, sixty one point two percent. तो आपको तीन ही डाटा याद रखना है। फर्स्ट सेक्टर में उन्नीस पॉइंट टू परसेंट, सेकेंड सेक्टर उन्नीस पॉइंट फाइव परसेंट और थर्ड सेक्टर सबसे अधिक है इकसठ पॉइंट टू परसेंट। तो योगदान में कहा जाए तो सबसे अधिक थर्ड सेक्टर, उसके बाद सेकेंड सेक्टर, उसके बाद फर्स्ट सेक्टर।
आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला है। तो ध्यान रखिएगा सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला है पटना और सबसे कम पूछिए आपसे तो यह है शिवहर। ध्यान रखिएगा सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला कौन है? पटना, और सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला जिला कौन है? तो शिवहर। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? वर्ष सोलह सत्रह से दो हज़ार बीस इक्कीस के अवधि में विभिन्न क्षेत्रों में वृद्धि दर, यानी सोलह सत्रह से बीस इक्कीस में वृद्धि दर, प्राथमिक क्षेत्र में वृद्धि दर टू पॉइंट थ्री परसेंट, द्वितीयक क्षेत्र में वृद्धि दर फोर पॉइंट एट परसेंट और तृतीयक क्षेत्र में वृद्धि दर यानी दो हज़ार आपका सोलह सत्रह से बीस इक्कीस के बीच में कितना वृद्धि हुआ ये आपको बताना है। तो ये तीनों सही है, ऑप्शन डी हो जाएंगे वन टू एंड थ्री। इस डाटा को आप जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह करा बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय वाला जिला है, अभी बताया था आपको, यह है शिवहर, सबसे अधिक है पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार सरकार द्वारा किया गया कुल व्यय कितना है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे, यानी सोलह हजार छप्पन सौ छियानवे करोड़। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह करा बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बीस सॉरी इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार सरकार द्वारा कुल राजस्व व्यय, अंतर है यहाँ पर था कुल व्यय और यहाँ है आपका राजस्व व्यय, तो यह भी हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार सरकार द्वारा किया गया पूंजीगत व्यय है, यानी आपसे पूछा गया है कि पूंजीगत व्यय कितना है, तो यह है आपका ध्यान रखिएगा छब्बीस हजार दो सौ तीन करोड़, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस क्या है बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में राज्य सरकार द्वारा किया गया कुल व्यय पिछले वर्ष की तुलना में कितनी वृद्धि हुई है, यानी पिछले वर्ष की तुलना में कुल व्यय में कितनी वृद्धि हुई है, तो यह हुई है तेरह पॉइंट फोर परसेंट, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस करा है बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार सरकार की कुल प्राप्त आय रहा है, कुल प्राप्त आय रहा है, यह होगा ऑप्शन बी हो जाएंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस करा है आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में कुल राजस्व की प्राप्ति पिछले वर्ष की तुलना में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? कुल राजस्व की प्राप्ति पिछले वर्ष की अपेक्षा कितनी वृद्धि हुई? तो यह हुआ three point two percent, option D हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में कुल राजस्व की प्राप्ति हुई, कुल राजस्व की प्राप्ति हुई तो ये जगह ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार सरकार की कुल पूंजीगत प्राप्ति पिछले वर्ष की तुलना में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो यह हुआ, ध्यान रखिएगा, पच्चीस पॉइंट नाइन परसेंट, पच्चीस पॉइंट नाइन परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस करा बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार सरकार की कुल पूंजीगत प्राप्तियां हुई, कुल पूंजीगत प्राप्तियां हुई तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी छत्तीस हजार सात सौ पैंतीस करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार का राजस्व घाटा रहा है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, कभी कभी आपका राजस्व घाटा सीधे पूछ लिया जाते हैं और कभी कभी राजस्व घाटा के परसेंटेज पूछा जाता है, तो दोनों डाटा आप याद रखिएगा। तो ये है राजस्व घाटा हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, याद रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे ग्यारह हजार तीन सौ पच्चीस करोड़, इतना है राजकोषीय घाटा। आगे देखते हैं, सॉरी सॉरी क्वेश्चन था कि बिहार का राजस्व घाटा नोट राजकोषीय घाटा, तो दोनों में अंतर है। राज राजस्व घाटा है ऑप्शन ए हो जाएंगे ग्यारह हजार तीन सौ पच्चीस करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, इसमें है आपका कि बिहार का राजकोषीय घाटा कितना रहा है, तो ये डाटा जरूर आप याद रखिएगा। तो यह होगा ऑप्शन सी उनतीस हजार आठ सौ सत्ताईस करोड़। तो कभी-कभी आपसे डाटा पूछ लेते हैं या कभी-कभी इसका परसेंटेज एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो राजकोषीय घाटा आप जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में बिहार का प्राथमिक घाटा रहा है, बिहार का प्राथमिक घाटा रहा है तो यह रहा है सत्रह हजार तीन सौ तैंतालीस करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस, क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार बीस इक्कीस में बीस इक्कीस में बिहार का सकल राजकोषीय घाटा कितना प्रतिशत रहा है। क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार दो हज़ार बीस इक्कीस में बिहार का सकल राजकोषीय घाटा कितना प्रतिशत रहा है। तो ये जरूर आप डाटा याद रखिएगा कितना परसेंट घाटा रहा है। तो यह रहा है four point eight percent, option A हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, क्वेश्चन है कि पिछले पाँच वर्षों में पशुधन और मत्स्य पालन के क्षेत्र में क्रमशः वृद्धि दर्ज की गई है। यानी पहले आपको बताना है पशुधन में, सेकेंड है मत्स्य पालन में। तो पशुधन में आपका 10% वृद्धि हुई है और मत्स्य पालन में 7% वृद्धि हुई है। ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सत्य है? ऑप्शन ए है फसल सघनता तीव्रता 144%, बिल्कुल सही है। बी है कुल मछली उत्पादन 6.86 लाख टन, यह भी सही है। सी है कुल अनाज उत्पादन 17.57 लाख टन, यह भी सही है। संचित सकल संचित क्षेत्र 54.35 लाख हेक्टेयर, यह भी सही है। ऑप्शन ई हो जाएंगे एक से अधिक। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार बिहार सरकार द्वारा राज्य के कुल कितने जिले में जैविक पट्टी विकसित की जा रही है? कुल कितने जिले में जैविक पट्टी विकसित की जा रही है? तो यह है 13 जिले में। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, कह रहा है पिछले वर्ष पिछले 5 वर्ष के दौरान कृषि और सहवर्ती क्षेत्र में वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहा है? यानी पिछले 5 साल में कृषि और इससे संबंधित क्षेत्र में कितने प्रतिशत वृद्धि रहा है? यह रहा है 2.1%, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, कह रहा है कि आर्थिक सर्वेक्षण, क्वेश्चन है 34 नंबर कि आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार बागवानी क्षेत्र में प्रोत्साहन के लिए राज्य के कुल कितने जिले में समेकित बागवानी विकास मिशन चलाई जा रही है? तो यह 23 जिले में, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, क्वेश्चन है कि बिहार में डिजिटल कृषक सेवाएं देने के लिए बिहार कृषि विभाग द्वारा कौन सा मोबाइल ऐप्स की शुरुआत की गई है? तो यह क्या है? विहान ऐप, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार वर्ष 19-20 में बिहार के किस जिले में क्रमशः सर्वाधिक और न्यूनतम फसल सघनता था? यानी सबसे अधिक फसल सघनता और सबसे कम फसल सघनता वाला जिला को आपको चयन करना है। तो सबसे अधिक था शिवहर में और सबसे कम था गया का, तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, क्वेश्चन नंबर 37, इसमें आपको मैच करना है।
तो मैच करना है चावल, चावल हो जाएगा सबसे रोहतास। फिर है ईख, तो ईख हो जाना चाहिए पश्चिमी चंपारण। फिर है मक्का, तो मक्का हो जाएगा आपका कटिहार। फिर है दलहन, तो दलहन हो जाएगा पटना। यानी आपका देखिए इधर से देखिएगा, ए का हो गया टू, बी का हो गया वन, ए का टू, बी का वन, सी का फोर, सी का फोर, तो यह जगह ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number thirty eight, thirty eight question है कि आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार पुरुष और महिला श्रमिक जनसंख्या अनुपात देश के प्रमुख राज्यों में बिहार का स्थान है। तो बिहार का स्थान है अंतिम से पहला, यानी सबसे लास्ट में है। आगे देखते हैं question number thirty nine, question है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है कि सड़क की कुल लंबाई के मामले में देश में बिहार का स्थान आठवां है, बिल्कुल सही है। एनएच की सर्वाधिक लंबाई पटना में है, यह भी सही है। एनएच की सबसे कम लंबाई शिवहर में है, यह भी सही है। यानी थर्टी नाइन का आपका तीनों सही है, ऑप्शन डी हो जाएंगे one two and three. Next question है, क्वेश्चन है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार में बिजली की प्रति व्यक्ति खपत वर्ष बीस इक्कीस में कितनी थी? तो यह थे साढ़े तीन सौ किलोवाट आवर। यह भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, साढ़े तीन सौ किलो वाट आवर। आगे देखते हैं question number forty one. Forty one है कि आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार बिहार का एकमात्र जिला जहां बिजली की खपत पिछले वर्षों की तुलना में कम हो गई है, तो यह हुआ है पटना में। तो इसे भी ध्यान रखिएगा, पटना में पिछले वर्ष की तुलना में बिजली की खपत कम हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty two. Question है कि वह बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है कि बिहार में बीस इक्कीस में बिजली की मांग उनसठ पंचानवे यानी पाँच हज़ार नौ सौ पंचानवे मेगावा-, मेगावाट रही, बिल्कुल सही है। सेकेंड है कि बिहार में बीस इक्कीस में बिजली की आपूर्ति यानी पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस मेगावाट हुई, यह भी सही है। थर्ड है कि बिहार में बिजली की उपलब्धता यानी दो हज़ार बीस इक्कीस में चौंसठ बाईस यानी छः हज़ार चार सौ बाईस मेगावाट थी, तो यह भी सही है। तो बयालीस हो जाएगा option number D, one two and three, ये भी, इसे भी ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, कह रहा है कि आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार बिहार में जल जीवन हरियाली के तहत कुल कितना करोड़ पौधा लगाने का लक्ष्य रखा है? कुल कितना करोड़ पौधा लगाने का लक्ष्य रखा है? तो पाँच करोड़, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार सरकार द्वारा प्रत्येक परिवार और शौचालय बनाने के लिए कितना रुपया सब्सिडी के रूप में दिया जाता है? कितना रुपया सब्सिडी के रूप में दिया जाता है? तो यह है आठ हज़ार, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, फोर्टी five है कि आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है कि एकमात्र जिला जिसका ऋण जमा अनुपात राष्ट्रीय आय से राष्ट्रीय औसत से अधिक रहा है वह है पूर्णिया, बिल्कुल सही है। टू है कि बिहार में सबसे कम ऋण जमा अनुपात मुंगेर का रहा, यह भी सही है। थर्ड है कि वर्ष बीस इक्कीस में बिहार का ऋण जमा अनुपात इकतालीस पॉइंट टू प्रतिशत रहा, यह भी सही है। ऑप्शन डी हो जाएंगे वन टू एंड थ्री। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार में कार्यशील आबादी दो हज़ार छत्तीस तक कितना प्रतिशत होने का अनुमान है? तो यह है sixty one point four percent, option number C हो जाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार वर्तमान में बिहार में जन्मकालीन जीवन संभाव्यता यानी जीवन प्रत्याशा है, तो यह याद रखिएगा सिक्सटी नाइन पॉइंट वन वर्ष यानी उनहत्तर पॉइंट एक वर्ष है जीवन प्रत्याशा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है कि बिहार में बाल विकास का एजेंडा फोर स्तंभ पर आधारित है, यह बिल्कुल सही है। सेकंड है कि बिहार के सभी जिलों में समेकित बाल विकास सेवा चल रही है, यह भी सही है। थर्ड है कि बिहार के सॉरी शिक्षा के क्षेत्र में बच्चों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए सरकार द्वारा सभी विद्यालय में बाल संसद की स्थापना की गई, यह भी सही है। ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन है कि आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस सॉरी इक्कीस बाईस के अनुसार वर्ष दो हज़ार बीस में बिहार की औसत वर्षा हुई, यानी बिहार में औसत वर्षा हुई, तो याद रखिएगा तेरह सौ पचासी मिमी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार वर्ष दो हज़ार बीस में सर्वाधिक और न्यूनतम वर्षा वाले जिला है, यानी सबसे अधिक किस जिला में हुआ था और सबसे कम किस जिला, तो सबसे अधिक हुआ किशनगंज जिला और सबसे कम अरवल जिला, ऑप्शन ए हो जाएंगे। थैंक यू, धन्यवाद। अगले वीडियो में आप, आप लोग को बिहार बजट से संबंधित फिफ्टी क्वेश्चन का एक सेट लेकर आएंगे।